अस्सलाम वालेकुम my name is MUHAMMAD ASHAR TARIQ। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो टॉपिक है प्रोटीन से रिलेटेड। अब हम इसमें PROTEINS के बारे में डिफरेंट चीज़ें पढ़ेंगे कि प्रोटीन, एक तो प्रोटीन की करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, दूसरे नंबर पे PROTEINS के स्ट्रक्चर के अंदर क्या क्या स्ट्रक्चर कौन कौन सा है, और फिर PROTEINS के फंक्शन क्या है, उन सबको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जो चीज़ देखते हैं वो ये है कि हमारे पास PROTEINS के कुछ करेक्टरिस्टिक्स बताएँ कि PROTEINS होती क्या है। तो पहली जो चीज़ प्रोटीन के बारे में बताई है कि जो PROTEINS हैं वो क्या हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं। वो हमारे पास क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के ऐसे कंपाउंड जिनके पास कार्बन और हाइड्रोजन प्रेजेंट होते हैं, ऐसे कंपाउंड्स हैं, उनको हम क्या कहेंगे, PROTEINS। तो मोस्ट अबंडेंटली क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स और पाए कहाँ पर जाते हैं, लिविंग सेल के अंदर PROTEINS पाई जाती हैं। और जितने भी किस्म के सेल्स हमारे पास, उन सब के पास क्या प्रेजेंट होती है, PROTEINS प्रेजेंट होती है। उसके बाद आ जाता है PROTEINS के पॉलीमर्स। पॉलीमर्स कहा जाता है कि जिस चीज़ के वो बनी हुई है, कि उसके जुज़ कौन कौन से हैं, कि PROTEINS किस किस चीज़ की बनी हुई है। तो PROTEINS कह रहे हैं बनी हुई है किस चीज़ की, amino acids के। Amino acids के मालिक्यूल आपस में कंबाइन करते हैं और वो क्या बना देते हैं, PROTEINS को बना देते हैं। तो basic proteins are the polymers of amino acids. उसके बाद कह रहे हैं कि जो amino acids का नंबर है वो वेरी करता है, हर प्रोटीन में डिफरेंट होता है। किसी में कोई वन भी हो सकता है, किसी में प्रोटीन amino acids नंबर जो PROTEINS हैं उनके अंदर amino acid number three thousand तक जा सकता है और इससे भी ज़्यादा हो सकता है कि कुछ PROTEINS में। उसके बाद ये बायोलॉजिकल कैटालिस्ट के तौर पे, यानी कि इंजाइम के तौर पे। अब आपको पता है कि जो इंजाइम्स हैं उनके बारे में कहा जाता है इंजाइम्स आर PROTEINS। तो इंजाइम जितने भी हैं वो सब PROTEINS हैं। तो फिर इसे, फिर इसका क्या मतलब हुआ कि ये वो बायोलॉजिकल कैटालिस्ट के तौर पे भी। कैटालिस्ट क्या चीज़ होती है कि जो ऐसी चीज़, ऐसा सब्सटेंस जो किसी भी रिएक्शन को स्पीड अप करे, फास्ट करे, लेकिन खुद यूज़ ना हो, हम उसको किस चीज़ का नाम दे देते हैं, कैटालिस्ट का नाम दे देते हैं। अब कैटालिस्ट के अंदर दूसरी जो चीज़, अब इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी प्रोटीन की बताई है कि जो हमारे पास amino acids हैं वो कितने twenty types of amino acids क्या करते हैं, वो ज़्यादातर PROTEINS को बनाते हैं। यानी कि हमारे पास amino acids की काफ़ी ज़्यादा डिस्कवरी हुई है, काफ़ी ज़्यादा amino acids, amino acids discover हो चुके हुए हैं, लेकिन उसमें से सिर्फ ट्वेंटी amino acids जो है वो सिर्फ किसको बनाने के लिए यूज़ किए जा रहे हैं, PROTEINS बनाने के लिए यूज़ होते हैं। नेक्स्ट आपके पास amino acid से रिलेटेड आ गया कि अब amino acids क्या हैं, कि जो प्रोटीन को बना रहे हैं, ये तो मैंने पहले बताया पीछे कि जो PROTEINS के पॉलीमर्स को हम क्या कहा जाता है, amino acids का नाम देते हैं। अब amino acids क्या है, ऐसे कंपाउंड्स हैं जिनके पास क्या क्या होता है, कार्बन भी पाया जाता है, नाइट्रोजन भी, ऑक्सीजन भी और हाइड्रोजन, कि जिनके पास ये चारों कंपा-, चारों से एलिमेंट्स प्रेजेंट होंगे वो क्या कहलाएंगे, amino acids कहलाएंगे। अब उसके बाद टोटल जो amino acids हमारे पास डिस्कवर हो चुके हैं वो वन सेवेंटी टाइप्स के amino acids क्या डिस्कवर हो चुके हुए हैं। और ये हमारे कहाँ पर पाए जाते हैं? सेल्स में और टिश्यूज़ में। क्योंकि मैंने पीछे भी डिस्कस किया, पहले शुरू में बताया कि अमाइनो एसिड जो proteins हैं वो सिर्फ कहाँ पर पाई जाती हैं? लिविंग सेल के अंदर पाई जाती है। तो फिर वो क्योंकि अमाइनो एसिड्स की बनी है तो अमाइनो एसिड्स भी कहाँ पर होंगे? लिविंग सेल और टिश्यूज़ के अंदर होंगे। अब उसमें से 170 जो टाइप्स हैं अमाइनो एसिड्स की, उसमें से सिर्फ 25 अमाइनो एसिड जो है वो किस लिए यूज़ हो रहे हैं? Proteins बनाने के लिए। कि सिर्फ 25 टाइप्स ऑफ अमाइनो एसिड्स क्या कर रहे हैं? Proteins को बना रहे हैं। बाकी जितने भी अमाइनो एसिड्स बचते हैं वो किसी वो proteins बनाने में इन्वॉल्व नहीं है। अब अगर अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर कैसा है वो उसके बारे में बताने लगे हैं। तो अमाइनो एसिड का जो स्ट्रक्चर है उसके पास एक अमाइनो ग्रुप पाया जाता है, यानी कि एन एच टू पाया जाता है, और सेकंड नंबर पर उसके पास कार्बोक्सिलिक ग्रुप प्रेजेंट होता है जो कि सिर्फ एक ही कार्बन के साथ अटैच होता है, जिसको हम अल्फा कार्बन का नाम देते हैं। जैसे ये आपके पास स्ट्रक्चर आगे नज़र आ रहा है आपको, इस स्ट्रक्चर के अंदर फार्मूले के अंदर आपको नज़र आ रहा है, ये एक साइड पर हमारे पास अमाइनो ग्रुप लगा हुआ है और दूसरी साइड पर हमारे पास कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, और वो सिर्फ एक ही कार्बन के साथ अटैच है, जिसको क्या चीज़ कह रहे हैं? अल्फा कार्बन का नाम दिया जाता है। अब यहाँ पर हमारे पास अब नीचे हाइड्रोजन भी हमें नज़र आ रहा है और ऊपर हमें एक आर ग्रुप नज़र आ रहा है। अब आर के बारे में क्या कहा जाता है कि आर जो है वो हाइड्रोजन एटम भी हो सकता है, अगर वो कौन सा अमाइनो एसिड है? ग्लाइसिन अमाइनो एसिड है। अगर आप बात कर रहे हो ग्लाइसिन अमाइनो एसिड की, तो ग्लाइसिन अमाइनो एसिड में यहाँ पर आर की जगह पर क्या अटैच हो जाएगा? यहाँ पर आकर एच लग जाएगा। तो ये जो फार्मूला हमारे पास बनेगा ये बनेगा ग्लाइसिन का। लेकिन अगर बात करते हैं हम दूसरे अमाइनो एसिड की, जैसे एलानिन अमाइनो एसिड है, तो एलानिन अमाइनो एसिड में आर की जगह पर इस जगह पर हमारे पास सी एच थ्री अटैच हो जाएगा, यानी कि मिथाइल ग्रुप इसमें आकर क्या हो जाएगा? अटैच हो जाएगा, तो वो क्या बन जाएगा? एलानिन। तो अब ये जो फार्मूला बना ये किसका बन गया? एलानिन का बन गया। अगर यहाँ पर क्या लगा है? सी एच थ्री को अटैच करवाया गया है। तो इसकी वजह से हमें ये समझ में आया कि जो हमारे पास अमाइनो एसिड्स हैं उनकी जो टाइप्स हैं वो डिपेंड कर रही होती है ऑन the are group, यानी कि जो आर है रेडिकल है उसके ऊपर डिपेंड कर रही होती है कि उधर जो भी आकर के ऊपर अटैच होगा आर ग्रुप के ऊपर, आर ग्रुप का नेचर जो भी होगा उसके मुताबिक अमाइनो एसिड वो बन जाएगा। जैसे पीछे बता दिया कि अगर आर ग्रुप में हाइड्रोजन लगा तो वो अमाइनो एसिड ग्लाइसिन हो जाएगा, अगर लगा मिथाइल ग्रुप तो मिथाइल ग्रुप की वजह से वो अमाइनो एसिड एलानिन बन जाएगा। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है पेप्टाइड बॉन्ड। अब क्योंकि अमाइनो एसिड जब आपस में मिलते हैं तो अमाइनो एसिड जो मिलते हैं वो मिलते हैं थ्रू पेप्टाइड बॉन्ड के डिफरेंट अमाइनो सब अमाइनो एसिड जब इकट्ठे होकर एक प्रोटीन को बनाएंगे ना, तो अमाइनो एसिड जो आपस में कंबाइन कर रहे हैं वो कर रहे हैं by peptide bond. Peptide bond के जरिए से आपस में कंबाइन करते हैं। अब पेप्टाइड बॉन्ड क्या है? It is a type of linkage, linkage bond को ही कहा जाता है, जो कि किस किस के दरमियान है? Hydroxyl group of carboxylic group, यानी कि हमारे पास जो आगे स्ट्रक्चर अगर देखो तो हमारे पास अमाइनो एक एसिड ये ग्लाइसिन और एलानिन, दो अमाइनो एसिड, ठीक है। अब इसमें हमारे पास एक अमाइनो एसिड का हाइड्रोक्सिल ग्रुप, यानी कि एक अमाइनो एसिड का हाइड्रोक्सिल ग्रुप और दूसरे का हाइड्रो हाइड्रोक्सिल ग्रुप से दूसरे का हाइड्रोजन ग्रुप, और जिसका हाइड्रोक्सिल ग्रुप यूज़ कर रहे हो उसके बारे में क्या कह रहे हैं, the linkage between the hydroxyl group of carboxylic group, यानी कि एक साइड पर जो सी डबल ओ एच है that is the carboxylic group, इसका सिर्फ हाइड्रोक्सिल ग्रुप यूज़ कर लोगे, और दूसरे नंबर पे किस चीज़ को, एंड the वह hydrogen of amino group of another amino acid, और दूसरे अमाइनो एसिड का हाइड्रोजन ग्रुप यानी कि नाइट्रोजन जो है जिसको हम एन एच टू कह रहे थे, उसका एक हाइड्रोजन यहाँ पर क्या हो जाएगा, यूज़ हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या है, ये जो लिंकेज बनेगी इनको ख़त्म करने के बाद इसको, यानी कि जब हम क्या करेंगे, कार्बन हाइड्रोक्सिल ग्रुप इसका रिमूव करवा दिया और दरमियान में हमने इसको क्या किया, इसकी नाइट्रोजन के साथ बॉन्डिंग कर दी। तो ये जो हमारे पास, ये हमारे पास जो सी एन, इधर हमारे पास एक एच और दूसरा यहाँ पर एक ओ बच गया। तो ये जो हमारे पास बॉन्ड बना है, इस बॉन्ड को हम क्या कहते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड का नाम देंगे। This linkage is called peptide bond, peptide linkage. ये हमारे पास अब उन्होंने पेप्टाइड लिंकेज दिखाई हुई है कि पेप्टाइड लिंकेज कैसे कि एक अमाइनो एसिड है तो उसका ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप और दूसरे का अमाइनो ग्रुप, इसका एक हाइड्रोजन और इसका एक ऑक्सी का हाइड्रोक्सिल और एक का हाइड्रोजन ग्रुप, दोनों आपस में क्या किए, रिएक्ट किए। वाटर का मालिक्यूल क्या हुआ, रिलीज़ हो गया। वाटर के मालिक्यूल रिलीज़ होने के बाद ये जो दरमियान में इनके ये जो बॉन्ड बना है, इस बॉन्ड को हम किस चीज़ का नाम दे रहे हैं, पेप्टाइड बॉन्ड का नाम दे देंगे। तो ये हमारे पास ग्लाइसिन और एलानिन को जब उन्होंने रिएक्ट करवाया तो ग्लाइसिल, ग्लाइसिल एलानिन बन गया, जिसको हम डाईपेप्टाइड का नाम देते हैं। यानी कि दो अमाइनो ग्रुप्स आप आपस में जुड़ते हैं तो वो मिलने के बाद जो बनाएंगे वो बनाएंगे डाईपेप्टाइड, और उसके साथ साथ रिजल्ट में वाटर रिलीज होगा। नेक्स्ट स्ट्रक्चर के बारे में आ जाता है कि proteins का स्ट्रक्चर कैसा है। तो अगर प्रोटीन के स्ट्रक्चर को देखा जाए तो प्रोटीन कम्प्लेक्सेस में पाई जाती है, काफ़ी ज़्यादा कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर रखती है। तो इसको बेसिक फोर टाइप्स में डिवाइड किया गया, फोर स्ट्रक्चर्स हैं इसके। पहला जो है उसको primary, secondary, tertiary and quaternary structure. ये डिफरेंट आगे नीचे उनकी शेप्स भी आपको दिखाई है कि ये जो शेप है ये प्राइमरी की दिखाई है, ये सेकेंडरी की है, ये टर्शरी की और ये Quaternary structure कि different amino acids, different protein जो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स में प्रेजेंट होती हैं। तो पहले हम Primary structure को डिस्कस करते हैं proteins के। तो Primary structure जो है वो किस चीज़ पर कंसिस्ट करेगा, वो कंसिस्ट करेगा number and sequence of amino acids के। नंबर और सीक्वेंस ऑफ amino acids के ऊपर डिपेंड करता है क्या, Primary structure. अब इसको Primary structure को जो फर्स्ट ऑफ ऑल साइंटिस्ट देने वाला था, जिसने सीक्वेंस ऑफ अमाइनो एसिड बताए थे कि एक प्रोटीन जो है उसके अंदर अमाइनो एसिड के सीक्वेंस कैसे हैं, उन सीक्वेंस को बताने वाला जो साइंटिस्ट था उसका नाम था एफ सेंगर। और एफ सेंगर ने फर्स्ट ऑफ ऑल जो एक्सपेरिमेंट किया था वो किया था इंसुलिन के ऊपर।
तो अब हम इंसुलिन को देखते हैं। तो इंसुलिन के बारे में एफ सेंगर ने क्या बताया? एफ सेंगर ने ये बताया कि इंसुलिन जो है वो 51 अमाइनो एसिड्स की बनी हुई है। और 51 अमाइनो एसिड्स कैसे टू चेन्स में आपस में क्या है अटैच हुए हुए हैं। 51 अमाइनो एसिड्स पर कंसिस्ट करते हैं इंसुलिन और, और इसके दो चेन्स हैं। जो एक चेन है उसके अंदर कह रहे हैं कि 21 अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं और जो दूसरी चेन है उसके अंदर 31, 30 अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं। तो जो हम इनको डिफरेंट नेम्स दे देते हैं, जो एक चेन है हम उसको कह देते हैं ए और दूसरी को हम बी चेन का नाम दे देते हैं। तो हम अगर इसकी डायग्राम देखें तो इस डायग्राम में आपको ये नज़र आ रहा है कि अगर आप इसको टोटल गिनती करेंगे, इसकी काउंटिंग करेंगे तो ऊपर आपके पास नीचे बी चेन नज़र आ रही है जो ये ब्लू कलर में है। ये बी चेन ए जो है, चेन ए में आपके पास 21 अमाइनो एसिड्स हैं, ऊपर बी चेन है और बी चेन में 31 अमाइनो एसिड्स कंसिस्ट करती है। और ये जितने भी अमाइनो दोनों चेन्स आपस में जुड़ी हुई हैं थ्रू डाइसल्फाइड बॉन्ड के ज़रिए से, कि दोनों चेन्स आपस में कंबाइन किस किस के ज़रिए की हुई हैं, डाइसल्फाइड बॉन्ड के। दो सल्फाइड ग्रुप्स आपस में जुड़कर इसको आपस में चेन को क्या किया हुआ है, कंबाइन किया हुआ है। तो ये आपके पास किसका है, ह्यूमन इंसुलिन का स्ट्रक्चर है जो कि कितने अमाइनो एसिड्स की बनी हुई है, 51 अमाइनो एसिड्स, और कंसिस्ट करती है दो चेन्स पे, chain A and chain B. यानी कि चेन ए जो है उसके अंदर 21 अमाइनो एसिड्स हैं और बाकी के जो 30 अमाइनो एसिड्स हैं वो पाए जाते हैं चेन बी के अंदर। और यहाँ पर आपको उन्होंने इनका सीक्वेंस भी बताया हुआ है कि कौन कौन सा अमाइनो एसिड कहाँ कहाँ पर अटैच होगा, और ये दोनों चेन्स आपस में कंबाइन हुई हैं थ्रू डाइसल्फाइड बॉन्ड। नेक्स्ट, इसी में Primary structure में हम नेक्स्ट स्ट्रक्चर देखते हैं हीमोग्लोबिन का। अब हीमोग्लोबिन भी एक प्रोटीन है। अब हीमोग्लोबिन जो प्रोटीन है ये कंसिस्ट करती है फोर चेन्स के ऊपर, और फोर चेन्स मिलकर एक हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल कंबाइन बनाती हैं। तो फोर चेन जो है उनकी ये दो चेन जो उनको हम अल्फा चेन का नाम देते हैं, दो चेन्स को हम बीटा चेन्स का नाम देते हैं। अब इसमें जो हमारे पास अल्फा चेन्स हैं, दोनों अल्फा चेन्स, उनके पास टोटल अमाइनो एसिड्स, एक alpha chain, each alpha chain contains 141 amino acids, के दो अल्फा चेन्स हैं और दोनों के पास 141, 141 अमाइनो एसिड्स हैं। तो 141, 141 को प्लस करोगे तो टोटल आपके पास 282 अमाइनो एसिड्स, 282 ये पाए जाते हैं अल्फा चेन के अंदर। और दूसरे नंबर पे वाइल ईच बीटा चेन, और हर बीटा चेन जो है वो कंसिस्ट करती है 146 अमाइनो एसिड्स पर। तो 146 अमाइनो एसिड्स इसको टोटल करेंगे तो 146 प्लस 146 100, अ, बन जाएंगे आपके पास टोटल 192, और इनको जब प्लस करोगे तो आपके पास 574 अमाइनो एसिड्स क्या होंगे, कंसिस्ट बनेंगे। तो आपकी जो हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल है वो कंसिस्ट करता है 574 अमाइनो एसिड्स पर, और जो डिवाइड किया हुआ है 2 alpha and 2 beta chains पे। अब आगे आपको ये स्ट्रक्चर दिखाया है हीमोग्लोबिन का, तो ऊपर आपको ये दोनों जो ऑरेंज कलर में नज़र आ रहे हैं दोनों ही क्या है, बीटा चेन, यानी कि एक ये बीटा चेन और एक ये बीटा चेन। दूसरे नंबर पर नीचे आपको पिंक कलर में जो नज़र आ रही है डैट इज अल्फा चेन्स। तो जो अल्फा चेन है वो कंसिस्ट कर रही है, ये भी 141, ये भी 141, 146, 146। तो ये हमारे पास क्या है, टोटल अमाइनो एसिड्स 574 अमाइनो एसिड्स पर क्या करते हैं, हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल कंसिस्ट करता है। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है अरेंजमेंट ऑफ अमाइनो एसिड्स। कि अब वो तो आपको बता दिया कि सीक्वेंस, कि अमाइनो एसिड के सीक्वेंस, अब इसका जो अरेंजमेंट है अमाइनो एसिड्स का अरेंजमेंट इन proteins के अंदर, जो इंसुलिन बनी है या हीमोग्लोबिन बनी है, इनके अंदर जो सीक्वेंस है वो बहुत मैटर करता है। अगर इनके अरेंजमेंट के अंदर थोड़ी सी भी डिस्टर्बेंस आ गई तो डिस्टर्बेंस आने की वजह से वो अपना नॉर्मल फंक्शनिंग प्रोटीन छोड़ देगी। कि अगर उसके किसी भी अमाइनो एसिड के अंदर थोड़ा सा भी डिफरेंस आ गया, कोई भी अमाइनो एसिड आगे पीछे हो गया, तो उसकी वजह से उसका काम क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो हाईली स्पेसिफिक अपने काम में, यानी कि अमाइनो एसिड जो है उनकी तरतीब होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब उसके बाद फॉर एग्जांपल कौन सी आपको एक डिजीज़ है जिसका नाम है सिकल सेल हीमोग्लोबिन। एक सिकल सेल हीमोग्लोबिन डिजीज़ में क्या होता है कि अमाइनो एसिड्स की अरेंजमेंट क्या हो जाती है, सिर्फ एक अमाइनो एसिड की अरेंजमेंट क्या होती है इसमें ख़राब हो जाती है। जैसे ही आगे डायग्राम में आपको दिखाया है, अभी सिकल सेल हीमोग्लोबिन के बारे में ही है, तो ये डायग्राम में आपको नज़र आ रहा है, ये सिकल सेल हीमोग्लोबिन की डायग्राम है, ये अमाइनो एसिड सीक्वेंस था सिकल सेल हीमोग्लोबिन का। तो ये नॉर्मल सीक्वेंस था जिसमें पहला amino acid valine, histidine, leucine, threonine, proline, glutamic acid and glutamic और ग्लूटामिक एसिड, ये हमारे पास नॉर्मल एक सीक्वेंस था इस हीमोग्लोबिन का, कि एक जो हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल प्रोटीन है उसके अंदर जो अमाइनो एसिड है इस सीक्वेंस में पाए जाते हैं। लेकिन सिकल सेल हीमोग्लोबिन में क्या होता है कि ये जो एक अमाइनो एसिड यानी कि जहाँ पर ग्लूटामिक एसिड प्रेजेंट है इसकी जगह आकर वेलिन अटैच हो जाता है। तो जैसे ही वेलिन अटैच होता है तो हीमोग्लोबिन की, क्योंकि हीमोग्लोबिन का काम क्या, उसने ऑक्सीजन को कैरी करना है, ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी होती है इसके पास। लेकिन जैसे ही ये अमाइनो एसिड के अंदर सीक्वेंस डिफरेंस आता है तो डिफरेंस आने की वजह से क्या होता है, वो जो सीक्वेंस है अमाइनो एसिड का, वो हीमोग्लोबिन वो म्यूटेंट हो जाती है, तो ख़राब हो जाती है। तो ख़राब होने की वजह से उसकी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो यही वो आपको बता रहे हैं कि सिर्फ एक amino acid of in each beta chain out of 574 amino acids do not occupy the normal place in the protein। कि सिकल सेल हीमोग्लोबिन में क्या होता है, सिर्फ एक अमाइनो एसिड जो बीटा चेन का वो अपने नॉर्मल सीक्वेंस में नहीं आ पाता, तो जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन क्या कर जाती है, carry fails to carry sufficient oxygen, वो फेल हो जाती है कि वो ऑक्सीजन को कैरी कर सके, और इसकी वजह से ये इंसान पेशेंट जो है जिसको सिकल सेल हीमोग्लोबिन हुई होती है उसके लिए डेथली का डेथली होती है, डेथ की वजह भी बन जाती है। नेक्स्ट अब आपके पास आ जाता है इसके बाद सिकल सेल हीमोग्लोबिन के बाद Secondary structure proteins का। अब प्रोटीन के Secondary structure के बारे में क्या कहते हैं कि इसको जो देने वाले फर्स्ट साइंटिस्ट थे उसका नाम था पोलिंग एंड कोरे। ये दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने Secondary structure proteins के डिस्कस किया था और इन्होंने दो शेप्स बताई थी, एक अल्फा हेलिक्स कंफर्मेशन बताई थी और एक बीटा शीट की कंफर्मेशन के प्रोटीन जो Secondary structure है ये दो कंफर्मेशन में प्रेजेंट होगा।
तो पहले अल्फा हेलिक्स के बारे में बात करते हैं। तो अल्फा हेलिक्स के बारे में क्या कहा जाता है कि यूनिफॉर्म ज्योमेट्रिक स्ट्रक्चर, कि इसका जो पूरा स्ट्रक्चर है वो सेम होता है। जैसे ये डायग्राम के अंदर आपको नज़र आ रहा है, हर सर्कल के अंदर आपको बराबर का सर्कल नज़र आए, कोई भी सर्कल छोटा बड़ा नज़र नहीं आ रहा। तो ये यूनिफॉर्म ज्योमेट्रिक स्ट्रक्चर होगा और इसके हर ये एक सर्कल के अंदर 3.6 अमाइनो एसिड्स पाए जाएंगे कि एक हेलिक्स जो है, एक हेलिक्स, इसको हम नाम देते हैं हेलिक्स का। तो एक हेलिक्स जो है उसके अंदर 3.6 अमाइनो एसिड्स पाए जाते हैं हर टन के, कि हर जो ये एक टन, ये दो, ये जितनी टर्न्स आपके पास प्रेजेंट है, इन हर टर्न्स के अंदर 3.6 अमाइनो एसिड्स क्या है, प्रेजेंट्स हैं। Next, the helical structure is kept by the conformation of hydrogen. अब इसका जो जो हेलिकल स्ट्रक्चर है ये इकट्ठा कैसे रहता है, ये बना कैसे रहता है, कंफर्म कैसे रहता है, अपनी शेप को कैसे बरकरार रखता है, by hydrogen bonding among the amino acid. कि जिन अमाइनो एसिड्स का ये हेलिकल स्ट्रक्चर बना हुआ है, ये Secondary structure प्रोटीन बनी हुई है, उनके दरमियान हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ जाती है। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या करती है, उनके अमाइनो एसिड्स को आपस में कंबाइन रखती है, जिसकी वजह से इसका Secondary structure क्या रहता है, मेंटेन रहता है, यानी कि हेलिकल स्ट्रक्चर इसका मेंटेन रहेगा। नेक्स्ट आपके पास बीटा प्लीटेड शीट्स आ जाता है। तो बीटा प्लीटेड शीट्स में क्या होता है कि क्योंकि पॉलीपेप्टाइड, यानी कि जब ज़्यादातर अमाइनो एसिड्स इकट्ठे होते हैं वो पॉलीपेप्टाइड बना देते हैं। अब वो पॉलीपेप्टाइड शीट क्या करती है, पॉलीपेप्टाइड वो आपस में एक दूसरे वापस बैक फोल्ड शुरू कर देती है, यानी कि ये आपके पास शीट्स थी, इन्होंने क्या शुरू कर दिया कि ऐसे ये आपस में बैक फोल्ड शुरू हो गया इनका। तो ये जो स्ट्रक्चर आपके पास बना है ये कौन सा स्ट्रक्चर है, बीटा प्लेटेड शीट्स का, कि जो पॉलीपेप्टाइड चेन है वो खुद ब खुद ही अपने ऊपर ही फोल्ड करना शुरू कर देगी, फोल्डिंग बैक। तो जब फोल्डिंग बैक शुरू होगी तो वो शीट की फॉर्म, जैसे कि ये आपके पास शीट्स बनी है तो शीट्स की फॉर्म में कंसिस्ट करेगी, तो ये हमारे पास बीटा प्लेटेड शीट बन जाएगी किसकी, Secondary structure of protein की। नेक्स्ट Tertiary structure आ जाता है। तो Tertiary structure में क्या होता है कि Tertiary structure में जो पॉलीपेप्टाइड चेन्स है, जो सेकेंडरी से, वो खुद ब खुद ही बैक फोल्ड शुरू कर देती हैं। बैक फोल्ड में क्या होता है कि वो अपने आप के ऊपर ही फोल्ड करना शुरू कर देती हैं और उनका ग्लोबुलर शेप जो है वो टर्शरी कंफर्मेशन में आ जाता है कि वो टर्शरी कंफर्मेशन रखना शुरू कर देते हैं। और इनकी जो Tertiary structure है वो मेंटेन कैसे रहता है, वो कुछ बॉन्ड्स के ज़रिए से मेंटेन रहता है। कौन कौन सा bond, ionic bond, hydrogen bond और डाइसल्फाइड। ये तीन बॉन्ड्स के ज़रिए से इनका जो Tertiary structure है वो मेंटेन रहेगा। अब हाइड्रोफोबिक जो अमाइनो एसिड्स हैं, क्या ऐसे अमाइनो एसिड जो वाटर रिपेलेंट हैं, हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड्स कौन से होते हैं कि जो वाटर रिपेलेंट होते हैं, जो वाटर को पसंद नहीं करते, वो अमाइनो एसिड्स क्या होंगे, वो इनसाइड होंगे, क्योंकि उनको पानी पसंद नहीं है, तो वो हमारी बॉडी क्योंकि पानी के ऊपर कंसिस्ट करती है वाटर के ऊपर, तो इसकी वजह से जो अमाइनो एसिड्स हाइड्रोफोबिक होंगे Tertiary structure में वो इनसाइड की तरफ होंगे, अंदर तरफ होंगे। लेकिन जो हाइड्रोफिलिक अमाइनो एसिड यानी कि वाटर लविंग अमाइनो एसिड्स होंगे वो सब किस जो मालिक्यूल की सरफेस के ऊपर पाए जाएंगे। जैसे आपको ये आगे स्ट्रक्चर के अंदर दिखाया गया है ये Tertiary structure दिखाया गया, तो इसमें ये Amino acids आपको नज़र आ रहे हैं जो अंदर वाली साइड पर प्रेजेंट है, और ये Amino acids कौन से हैं, हाइड्रोफोबिक Amino acids हैं। लेकिन ये जो अमाइनो एसिड आपको नज़र आ रहा है ये अमाइनो एसिड बाहर वाली साइड पर है, तो बाहर वाली साइड पर होने की वजह से ये हाइड्रोफिलिक है। ये Amino एसिड कौन से हैं, हाइड्रोफिलिक Amino acids. लेकिन ये जो बाहर अंदर वाली साइड पर Amino acids प्रेजेंट है वो कौन से हैं, हाइड्रोफोबिक Amino acids हैं। अब वो भी मैंने बता दिया क्योंकि वाटर हमारी बॉडी के ऊपर ज़्यादा होता है, तो जब water, water loving amino acids फिर बाहर ही होंगे ना, जिनको पानी पसंद है, तो फिर वो आउटसाइड पर रखे जाते हैं Tertiary structure के। लेकिन जो वाटर को पसंद नहीं करते उनको Amino acids के Tertiary structure के अंदर रखा जाता है उन Amino acids को। उसके बाद इन्होंने आपको ये भी दिखाया कि क्योंकि उन्होंने पीछे बताया था कि उनका जो Tertiary structure है वो मेंटेन रहता है through different bondings, hydrogen bonding, ionic bonding और डाइसल्फाइड ब्रिजेस। तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है ये हाइड्रोजन बॉन्ड, आयोनिक बॉन्ड और डाइसल्फाइड ब्रिजेस। तो इन बॉन्डिंग के ज़रिए से आपको नज़र आ रहा है कि इसका Tertiary structure कि वो फोल्डिंग बैक, कि वो अपने ऊपर ही दोबारा फोल्ड कर रही है ना, तो फोल्डिंग इसकी ये फोल्डिंग को मेंटेन किया हुआ है किस चीज़ ने, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, आयनिक बॉन्डिंग और डाइसल्फाइड बॉन्डिंग ने, कि उन्होंने उसके फोल्डिंग को आपस में जोड़ दिया है। तो ये हमारे पास क्या था, Tertiary structure of proteins. Next हमारे पास Quaternary structure आ जाता है प्रोटीन का। अब प्रोटीन के Quaternary structure में क्या होता है कि जो Tertiary structure बना था proteins का वो एग्रीगेट, वो इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, वो आपस में ही क्या होना शुरू हो जाएंगे, इकट्ठे होने शुरू हो जाएंगे। जैसे आपको ये नज़र आ रहा है कि इसमें क्या हुआ, Tertiary structure जो बने थे, जो बाइंडिंग फो वो फोल्डिंग बैक हुई थी, वो ज़्यादा इकट्ठा जुर्मट बनाना शुरू कर देंगे, एग्रीगेट बना देंगे, तो वो किस फॉर्म में आ जाएगा हमारे पास, Quaternary structure में आ जाएगा। अब इसमें जो चेंज है वो भी कुछ हाइड्रोजन बॉन्डिंग के जरिए से, सीधी सी बात है, वो भी क्या होंगी, ए, आपस में जुड़ी होंगी, तो उनमें हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शंस हैं, हाइड्रोजन एंड आयनिक बॉन्डिंग है, कि डिफरेंट बॉन्ड्स के जरिए से वो भी, आ, इनका भी Quaternary structure क्या हुआ है, मेंटेन हुआ हुआ है। और हीमोग्लोबिन का जो मालिक्यूल है, जो कि हमारे रेड ब्लड सेल्स के अंदर ऑक्सीजन कैरिंग प्रोटीन है, वो इस स्ट्रक्चर में, Quaternary structure में पाई जाती है। तो अब इसके बाद हमारे पास क्लासिफिकेशन आ जाती है proteins की कि proteins टाइप्स कौन कौन सी हैं, क्लासेस कौन कौन सी हैं proteins की। तो हमारे पास दो basic two major types of proteins की पाई जाती हैं, वो पाए उनके स्ट्रक्चर से related, according to their structure. Structure को देखते हुए जो हमारे पास प्रोटीन की टाइप्स हैं वो फाइब्रस और Globular proteins हैं। Fibrous proteins and globular proteins, these are the most important proteins that are present, that are, that are classified on the basis of their structure. First, now we discussed about the fibrous proteins. कि fibrous proteins है क्या? कि fibrous proteins ऐसी proteins हैं जिनके पास वन और मोर पॉलीपेप्टाइड चेन्स होती हैं, और वो किस फॉर्म में पाई जाती हैं, फिब्रिल्स, यानी कि थ्रेड्स की फॉर्म में वो प्रेजेंट होती हैं। फिब्रिल्स क्या होती हैं हमारे पास, थ्रेड्स।
तो थ्रेड्स की फॉर्म में ये PROTEINS क्या होंगी, प्रेजेंट होंगी। उनके बाद, इसके बाद इनके अंदर जो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है वो Secondary structure है कि ये प्रोटीन, Fibrous protein जो है ये Secondary structure, यानी कि या तो अल्फा हेलिक्स या बीटा प्लेटेड शीट में क्या करती हैं, क-, क-, इनकी प्रेजेंट होती हैं, ये fi-, Fibrous proteins हैं। और इनसॉल्युबल होती हैं वाटर में, कि पानी में ये डिज़ोल्व नहीं होंगी, इनसॉल्युबल हैं। दूसरे नंबर पर नॉन क्रिस्टलाइन है, कि नॉन क्रिस्टलाइन का मतलब क्रिस्टल्स की फॉर्म में नहीं है, और इलास्टिक इन नेचर, और इलास्टिक इन नेचर कि आप जब इनको स्ट्रेच करेंगे तो ये स्ट्रेच होंगे और दोबारा से अपनी जब वापस जगह पर भी आ जाएंगी, तो ये इलास्टिक इन नेचर होती हैं। और दूसरे नंबर पे they perform structural roles in cells and organism, तो किसी भी सेल का या ऑर्गेनिज्म का स्ट्रक्चर बनाने के लिए Fibrous protein use की जाती है। जैसे आपकी स्किन है, तो आपकी स्किन क्योंकि इलास्टिक रखे है, इलास्टिसिटी है इसके अंदर, आपकी स्किन के अंदर इलास्टिक इन नेचर है, तो इलास्टिक इन नेचर है तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो ये फिर कौन सी प्रोटीन हुई, ये Fibrous protein हुई आपकी स्किन। जैसे आपके अब नीचे उन्होंने आपको बताया भी, आपके नेल्स हैं, जो नेल्स हैं आपके वो भी थोड़े से स्ट्रेच्ड होते हैं, तो स्ट्रेच्ड होने की वजह से वो भी Fibrous protein है। उसके बाद आपके मसल्स जो हैं, जैसे मैंने आपकी स्किन बोला है, मसल्स बोले हैं, वो भी आपके क्या हैं, Fibrous proteins हैं। उसके बाद आपके हेयर्स, जो बाल हैं, उनको भी अगर आप उठा निकाल के देखें तो उनको खींचे तो वो भी थोड़े से स्ट्रेच होते हैं, हेयर भी आपके, तो वो भी कौन सी प्रोटीन है, Fibrous proteins है। तो these proteins are elastic in nature. तो आपकी बॉडी के अंदर आपको बता दिया कि जैसे मसल्स में ब्लड क्लोटिंग PROTEINS, आपकी नेल्स एंड हेयर्स में केराटिन प्रोटीन है, ब्लड में इब्रीन प्रोटीन है, और जो मसल्स में वो myosin protein, these are the fibrous proteins. तो myosin, ebrin, keratin, silk fibre and spiders, silk fibres वगैरह, ये सारी क्या है आपके पास, ये सारी Fibrous proteins है। अब सिल्क फाइबर कहाँ पर पाई जाती है, सिल्क वार्म वगैरह में, ये स्पाइडर के जो वेब है उसके अंदर, जो वो फाइव स्पाइडर है, जो मकड़ी है, वो अपना जब छत्ता बनाती है, वो अपना वेब बनाती है, तो उसमें जो प्रोटीन वो वेब बनाती है तो वो वेब बनी होती है Fibrous protein की, और अक्सर आपको उनका वेब जो नज़र आ रहा होता है वो थ्रेड्स की तरह नज़र आ रहा होता है। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है Globular proteins. तो Globular proteins के बारे में, क्योंकि ग्लोबुलर है तो ग्लोब शेप यानी कि गोल होंगी, सफेरिकल यानी कि एलिप्सोइडल यानी कि सफेरिकल अंडे की शेप में ये PROTEINS क्या होंगी, प्रेजेंट होंगी। और इनमें जो तो, जो स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट होता है वो Tertiary structure होता है। और अब Fibrous proteins का सारा उल्टा इसमें आ जाएगा कि ये सोलुबल होगा एक्वस मीडियम में, कि जो फाइबर Globular proteins है वो सोलुबल होंगे एक्वस मीडियम में। कौन कौन सा एक्वस मीडियम, या तो वो साल्ट का सोल्यूशन हो, एसिड और बेसिस का सोल्यूशन हो, या अल्कोहल का। वाटर में नहीं, साल्ट के सोल्यूशन में, एसिड और बेसिस के सोल्यूशन में या अल्कोहल के अंदर ये क्या होंगी, Globular proteins dissolve होंगी। उसके बाद Globular proteins के बारे में कहा जाता है दे आर क्रिस्टलाइज्ड, और ये Globular proteins क्या होंगी, क्रिस्टल की फॉर्म में प्रेजेंट होंगी। अब Globular proteins पाई कहाँ पे जाती हैं, इनमें एग्जांपल्स आपकी इंजाइम्स हैं, एंटीबॉडीज यानी कि मेडिसिन जो आप लोग खा रहे हैं तो मेडिसिन आपको क्रिस्टल्स की फॉर्म में ही नज़र आती हैं, वो आपकी सारी क्या है, एक Globular प्रोटीन है। हार्मोन्स आपकी Globular proteins और हीमोग्लोबिन भी क्या है आपके पास, एक Globular प्रोटीन है। नेक्स्ट आपके पास फंक्शंस आ जाते हैं proteins के। क्या proteins, ओवरऑल proteins के फंक्शंस के बारे में कि proteins कहाँ कहाँ पर है, तो ये बात तो आपको पहले ही बता दी कि स्ट्रक्चर ऑफ सेल, के सेल का स्ट्रक्चर, क्योंकि हर सेल के अंदर प्रेजेंट है तो सेल के स्ट्रक्चर को भी बनाने के लिए proteins यूज़ होती हैं, तो वो भी proteins है। उसके बाद सेल के मेटाबॉलिज्म को भी कंट्रोल करती हैं proteins, यानी कि सेल के अंदर जो मेटाबॉलिज्म, उनकी जो एनर्जी गेनिंग प्रोसेस हो रहा है उसमें भी proteins यूज़ होती हैं। फिर हार्मोन्स जो है जो कि आपके मेटाबॉलिक प्रोसेसेस को रेगुलेट करवाते हैं, जैसे आपको पता है कि आपके बॉडी के अंदर डिफरेंट हार्मोन्स हैं, जैसे इंसुलिन के हार्मोन्स हैं, ग्लूकागोन, तो इंसुलिन भी एक प्रोटीन है, तो इंसुलिन क्या कर रही है, वो आपके हार्मोन्स जो उसको कंट्रोल कर रही है। तो हार्मोन का जो proteins रेगुलेट मेटाबॉलिक प्रोसेस, तो वो आपके मेट-, खाने का प्रोसेस ही है ना। इंसुलिन आप खाना खाते हैं तो आपके शुगर लेवल को लो करना इंसुलिन का काम है, तो इंसुलिन इज़ अ हार्मोन, तो वो insulin hormone is a form of protein, तो ये भी आपको रेगुलेट करवा रही मेटाबॉलिक प्रोसेसेस में। फिर हीमोग्लोबिन प्रोटीन जो है, जो आपके क्या करवा रही है, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करवा रही है, ऑक्सीजन को कैरी भी करती है, ये हीमोग्लोबिन के बारे में है, तो ट्रांसपोर्ट का प्रोसेस कर रही है और कैरियर का प्रोसेस भी proteins कर रही हैं, ट्रांसपोर्ट एंड कैरियर। फिर ब्लड क्लोटिंग में proteins हेल्प करवा रही हैं, जैसे इब-, इबिन प्रोटीन पीछे बोली है उन्होंने, वो ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करवा रही थी। फिर movement of organs and organs, organisms and movement of chromosomes. अब मैंने आपको बताया पीछे कि आपके मसल्स जो हैं वो मायोसिन प्रोटीन के बने हुए हैं, तो जब आपके मसल्स मूव करेंगे तो आपकी मूवमेंट होगी। इसी तरीके से आपके क्रोमोसोम्स जब है जो डुप्लीकेशन कर रहे हो, जब डिवीजन हो रही होती है तो डिवीजन के दरमियान जो क्रोमोसोम्स की मूवमेंट हो रही होती है कि वो मेटाफेज प्लेट पर आते हैं, फिर एनाफेज, फिर दोनों पोल्स की तरफ मूव करते हैं, तो ये मूवमेंट भी किस वजह से हो रही है, proteins, क्योंकि क्रोमोसोम्स को मूवमेंट करवाने में कौन सी proteins होती हैं, स्पिंडल फाइबर्स, काइनेटोकोर proteins वगैरह यूज़ की जाती हैं। तो ये डिफरेंट फंक्शन है किस चीज़ के, proteins के हमारे पास। थैंक यू स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।